वल्कम बैग गाईज हम अल्रीड देख चुके हैं कि अगर हमें डिफरेंट टाप के मैसेज को शो करवाना है पॉपप विंडो में तो कैसे करते हैं ठीक हमने शो एर दिखा था आस्क वार्निंग दिखा था ठीक है यह आस्क यस नो दिखा था आज हम बात करेंगे कि यह हैं और टेक्स इसको पर था हैं पॉपप ओके अंड कमा तर्स कमांड हमसे देते हैं गेट मी ठीक है मैं इक फंक्शन यहां पर क्रेट कर दूंगा गेट मीनें से define cat me oh now after pressing this button मैं क्या करना चाओता हूं यहां लेकों का simple dialogue ठीक है dot ask string that is the method to take input as strings ठीक है फिलाल simple dialogue पर यह error दिखा रहा है तो वो error को solve करने के लिए हमें एक package को import करना होगा from key tinker import sorry from key tinker import simple dialogue okay just run this program there is no button actually हमने button को pack ने किया है button dot pack कि रंदेस अगेन अब मैं जो पॉपप पे क्लिक कर रहा हूं तो यहार एक एर्र आ रही है वो कह रहा है कि missing two requirements position arguments title and prompt okay ask string हमारा दो arguments यहां पे accept करता है पहला हमारा जो हमारे pop-up window का title होना चाहिए मैंने लिखा input string और दूसरा जो हमें message को print करना है तो मैं लिखा please enter your name right फिर से से रन करते हैं तो यह हमारे पास में window आ गई मैंने pop-up पे क्लिक किया यह हमारे पास में आ गया please enter your name ठीक है तो यह pop-up window को में create करना था राइट अब यहां पर एपना name create enter कर सकते हैं मैंने लिखा indrajeet press ok ठीक है तो यहां से sm input ले सकते हैं अब input receive कैसे करेंगे हम यहां पे कोई ले ले लेते हैं मैंने कहा s equal to simple dialogue dot ask string now the value will be stored in x अब इस x को कहीं भी यूज कर सकते हैं for example मैं कहीं यूज नहीं करने वाला हूं just print करके देखते हैं कि यह वर करता है या नहीं करता है ठीक है फिर रन किया पॉप अपर पे कलिक किया लिख आगा presenter name मैंने कहा indrachit sync ok किया और यहां पर आगया indrachit sync तो ऐसे हम string को user से input कर आ सकते हैं ठीक है जासे हम इसे टाइप से हम यहां पे int भी ले सकते हैं ठीक है ask integer name से method है और अगर आपको integer value नहीं लेनी है तो आप यहां पे float value भी ले सकते हैं as the input okay that's all thank you bye